नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Commerce Hix में। एक छोटी सी न्यूज़ थी, एक अपडेशन था वो जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। टीजीटी इंग्लिश की वैकेंसी, टीजीटी इंग्लिश की वैकेंसी निकली जुलाई 2015 के अंदर, लगभग 1035 पद, जिसमें हरियाणा के और मेवात कैडर के दोनों के अलग-अलग वैकेंसीज थी। क्यों? क्योंकि हरियाणा सरकार क्या चाहती थी कि अब छठी से लेकर आठवीं तक के जो भी स्टूडेंट हैं उनको भी इंग्लिश में एजुकेशन प्रोवाइड करवाई जाए। लेकिन अब हाई कोर्ट के अंदर वो केस चल रहा था, पौने छः साल के बाद, लगभग पौने छः साल के बाद क्या किया कि इस एड को वापस ले लिया, इस वैकेंसी को रद्द कर दिया, इस भर्ती को रद्द कर दिया गया है। आज की न्यूज़ है ये। तो इसका मतलब क्या है कि अब आगे वैकेंसीज निकलेंगी, अभी तक इसके लिए कोई ना तो रिकमेंडेशन हुई है, ना ही कोई परमिशन ली गई है, ना कोई कार्रवाई है। तो इसका मतलब जो 1035 पद थे इंग्लिश टीजीटी के, उसके ऊपर अभी तो खतरा ही मंडरा रहा है, अभी कोई चांस नहीं है कि कोई वैकेंसी निकलेगी। अब लोग ये कह रहे हैं कि जैसे कि अब हमारा नया एस्टेट भी क्लियर हो गया इंग्लिश का, मान लो पीजीटी की तैयारी कर रहे थे, टीजीटी की तैयारी कर रहे थे, तो उनका क्या होगा? तो चांसेस अभी बहुत कम है। आगे देखते हैं अगर वैकेंसीज री ऐड करके दोबारा से निकाली जाएं, लेकिन अभी तो फिलहाल हाई कोर्ट में जो केस चल रहा था उसकी वजह से इन जितनी भी भर्ती थी किसकी, टीजीटी इंग्लिश की, उसको रद्द कर दिया गया है। 1035 वैकेंसीज थी लगभग, और हरियाणा और मेवात के अंदर। अब देखना यह है कि क्या हरियाणा सरकार वास्तव में भर्ती करना भी चाहती है या नहीं करना चाहती। पीजीटी की वैकेंसी है, आई हुई थी और पिछले साल री ऐड हुई, उससे पिछले साल निकाली हुई थी, और अब जो अब वाले जो एस्टेट कर चुके हैं वो भी अब इंतज़ार में हैं कि क्या हमारा नंबर आएगा, क्या री ऐड होंगी या री ऐड नहीं होंगी। अभी एस्टेट को हुए भी लगभग महीना दो महीने हो गए हैं, फाइनल रिजल्ट आने वाला है। जिनका री अपीयर थे, मतलब कि जिनका लेट था रिजल्ट, आरएल था, उन्होंने भी अपनी वेरिफिकेशन कर दी है, तो उनका रिजल्ट आ जाएगा। तो चांसेस तो यही हैं कि वैकेंसीज निकलेंगी, री ऐड होंगी, पीजीटी की भी टीजीटी के भी। लेकिन अब इस तरह से अगर वैकेंसी छः छः पौने छः साल के बाद अगर रद्द हो जाती हैं, जैसे संस्कृत की थी, संस्कृत वाली वैकेंसी में तो सब कुछ हो गया था, इंटरव्यू भी हो गया, एग्ज़ाम भी हो गया, सब कुछ हो गया, उसको भी रद्द कर दिया गया, अब दोबारा से निकाला गया है। तो छः साल के बीच में जो कैंडिडेट ने सफ़र किया वो तो बहुत ज़्यादा हो गया ना। छः साल तक अगर मान लो 2015 में वैकेंसी निकली और 2021 तक कोई अता पता नहीं है, तो उस दौरान में कहाँ जाएं कैंडिडेट। तो ये बहुत बड़ा मुद्दा है कि पाँच पाँच छः छः साल के बाद अगर कोई ऐड निकलती है, वो वापस हो जाती है, वो रद्द हो जाती है, तो उसका क्या किया जाए। देखते हैं सरकार की क्या मंशा है, क्या रहेगा आगे आने वाले टाइम में, वैकेंसीज कितनी निकलती हैं टीजीटी की, पीजीटी की। और अगर हम बात करते हैं पीआरटी की, पीआरटी की बात करते हैं तो 2012 2012 और आज हो गया जी 2021, अब तक कोई भी वैकेंसी हरियाणा सरकार की निकली ही नहीं है पीआरटी की। नौ साल तक प्राइमरी जो अध्यापक हैं, जो जूनियर बेसिक टीचर हैं, उनकी तो वैकेंसीज नहीं है। तो क्या समझा जाए इस बात को, ठीक है। तो अभी तो यही अपडेशन थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी। अपने अपने कमेंट कीजिए, अपने शेयर कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को आपने अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.